नमस्कार दोस्तों आज इस नई वीडियो में बात करेंगे नेत्रहाट आवासी विद्याले के बारे में जो की जारखंड के बच्चों गले है तो अगर आप जारखंड के निवासी हैं तो ये वीडियो आपके लिए अगर आपका बच्चा अभी फिफ्थ क्लास में बढ़ रहा है तो आप अपने बच्चे को 6th क्लास के लिए बिल्कुल free form apply कर सकते हैं अपने बच्चे को तैयारी करवा सकते हैं और इस विद्याले के माध्यम से आप अपने बच्चे को 12th क्लास तक बिल्कुल free education दिलवा सकते हैं पहले जो ये school था मैं आपको बता दूँ नेत्र यहां से 3000 से भी ज्यादा बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं और आज इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे exam pattern के बारे में कि नेत्रहाट आवासी विद्याले का exam pattern क्या होता है उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि 10 से 12 साल के बच्चे इस विद्याले में apply कर सकते हैं पेपर दे सकते हैं और मैं आपको बता दूँ कि फॉर्म भरने की जो last date है वो आपका 30 सेप्टेंबर है ठीक है जी तो 30 सेप्टेंबर फॉर्म भरने की last date है आपको उसके accordingly planning करनी पड़ेगी परिक्षा कब है यह आपको मैं बताऊंगा और exam pattern क्या है तो इसका जो exam होता है आपका दो faces में conduct किया जाता है एक paper आपका conduct किया जाएगा शनिवार के दिन 31 October को और जो दूसरा paper होता है पहले paper में 500 बच्चों को select करते हैं और जो 500 बच्चे select हो जाते हैं पहला paper जो है आपका सुबर conduct किया जाता है 10 बज़े से लेके 12 बज़े की बीच में जिसमें आपस आपसे हिंदी पूचा जाता है आपसे reasoning पूचा जाता है 20 नंबर का आपसे science पूचा जाता है 20 नंबर का GK और गणित आपसे 20 नंबर का total 100 marks का paper आता है तो यहां से जो first phase में paper होता है उसमें हम लोग 500 बच्चों को select करते हैं वो बच्चे select होने के बाद फिर second phase का paper देते है ठीक अगले दिन यानि एक नवंबर 2020 को रवीवार के दिन paper देते हैं तो एक paper आपका सुबह होता है अगला paper आपका शाम को होता है एक बज़े से लेकर के तीन बज़े के बीच में दो गंटे का paper होगा इसमें हिंदी आपका 25 नंबर का math 25 नंबर का science 25 नंबर का और GK आपक सबसे जो important बात है कि देखिए ऐसे स्कूलों में वो parents जिनका financially जो बिलकुल भी strong नहीं है जिनके पास पैसा नहीं है जो अपने बच्चों को एक अच्छे level पे पैसा खर्थ करके नहीं पढ़ा सकते हैं उन बच्चों के लिए सरकार द्वारा ये school चलाया जाता है बिलकुल भर सकते हैं 100 number का paper होता है जब तक आपको exam pattern नहीं पता है आप अपने बच्चे को कैसे तयारी करवाओगे आपके पास पैसा भी नहीं है आपके पास knowledge नहीं है आपके पास information नहीं है आप कैसे अपने बच्चे को तयारी करवाओगे तो यह video मैं आपके लिए बनाता हूँ ताकि आप अपने बच्चे को धीरे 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 आप लोग लगाई है यह एक long term process है एक साल, तेर साल, दो साल धीरे धीरे जब आप तयारी करवाएंगे तब आपको आपके बच्चे को ऐसे स्कूल में पढ़ने का मौका मिलेगा आपको बता दूँ कि 1954 में इस स्कूल की स्थापना की गई थी, फॉर्म इसका बिल्कुल फ्री बढ़ा जाता है, पेपर वन पेपर टू दोनों ही आपके 100-100 मार्क्स के आते हैं, ठीक है जी, तो आपको बता दूँ कि जो reasoning है, वो फर्स्ट पेपर में बाता है, लेकिन सेकें पेपर है, वो आपका सब्डेक्टिव है, तो अगर आप अपने बच्चे को तयारी करवाना चाहते हैं, इस स्कूल में आपको 6th क्लास से लेकर के 12th क्लास तक बिल्कुल फ्री फड़ाया जाएगा, बिल्कुल फ्री, टोटली फ्री हो, रहना, पीना, खाना, बुक्स, बै इसमें हम आपको समुल्दला अवासी विद्याले, जवार नगोदे विद्याले, इस तरह के हम आपको पेपर्स देंगे, ताकि आपका बच्चा वीडियो देखे, आपको इसमें 5 बुक्स का सेट भी मिलेगा, पिछले 10 सालों के 100 सेंपल विपर आपको मिलेंगे, वीडिय नहीं कहाता कि नेत्रहाट आवासी विद्याले का पेपर बिल्कुल सिंपल आता है, या बहुत डिफिकल्ड है, मैं ऐसा कुछ भी नहीं कहा रहा हूं, लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा, चाहे पेपर सिंपल आए, चाहे डिफिकल्ड आए, अगर आप बिल्कुल तैय तैयारी करके नहीं जा रहे है, आप सोच रहे हैं कि सिर्फ फॉर्म बर देंगे पेपर निकल जाएगा, तो यह आपकी बहुत बड़ी भूल है, कॉंपटिशन बहुत तगड़ा होता है, हर लेवल पर दो फेज में पेपर हो रहा है, दो फेज का पेपर ही सीले है, ठीक है जी, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर आपके आस पास तैयारी करने का महौल नहीं है, अच्छे टीचर्स नहीं है, तो आप ऑनलाइन कोर्स लीजिए, सिर्फ दस अजार रूपे में आपका बच्चा, आपको बुक्स भी म हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को जरूर गभाईए, जै हिंद, जै भारत!